हालो नमस्ते स्वाथ स्रीया काल दोस्तों और इस वीडियो में आपको Amazon AWS से जूड़ी कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने वाला हूँ यहाँ पर गाईज यह वीडियो बनाने का जो मकसद है वो यह है कि मेरे पास कुछ लोगों के मैसेज आएं और दो बंदों के कॉल आएं कि उन्होंने Amazon AWS का फ्री टायर जो है वो रेजिस्टर करा था अपने डेबिट काड और क्रेडिट काड से और कुछ दिनों के यूज के या फिर कुछ दिनों के बाद एक मेने दो मेने के बाद उनको अच्छी खासी 100 डॉलर 200 डॉलर की बिल आ गई है जबकि उन्होंने उतना यूज नहीं करा जितना की उन्हें मिला था फ्री टायर में लिमिट तो यहाँ पर क्या होता है हम सब में से जो भी लोग Amazon AWS यूज कर और उसको यूज करें अपने चोटे मोटे काम हो के लिए यहां पर गलत इस्तमाल भी एक तरहीं कर लेते हैं और यहां पर बहुत लोग आड़ी पी से बड़ी बड़ी फाइल्स भी डाउनलूड कर लेते हैं इसकेस में क्या होता है Amazon EC2 जो की जो यह सर्विस है जो कि आपक इसका फ्री टायर मिलता है आपको आपको सिर्फ एक SDFC या फिर कोई भी प्राइबट बैंक या फिर कोई ऐसी बैंक जो उसमें सपोर्ट कर रही हो उसका डेविट कार या क्रेडिट कार यूज करना होता है और आपको दो रुपए ऐसे कुछ करके चार्ज करते हैं जो बैसिकली आड़ीपी के यूज के लिए Amazon AWS का एकाउंट करता है जबकि Amazon AWS फ्री टायर जो देता है वो देता है सिफ रिसर्च परपर्पस के लिए सीखने के लिए लर्निंग परपस के लिए अगर आप एक डवलपर है या फिर कुछ ऐसा आपको सीखना चाहते है Amazon AWS के सर्व साल में वो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको कोई नहीं आएगी क्या एक साल टक differ you ऐसा बिल्कुल नहीं है Amazon AWS जो एक साल के लिए प्री टायर देती है वो एक लिमिट के साथ यह है उसकी जो लिमिट है की Windows Server की जो VM है वो आपको देती है और 750 आर्स की Linux Server की VM देती है यानि वर्चौल मशीन आप बोल सकते हैं यानि कि इच मंथ आपको हर मंथ अगले 12 मंथ के लिए 750 आर्स की आपको Linux Server यूज करने के लिए देती है कि आप उसमें कोई सा भी चलाएं रेड है चलाएं सेंट वेश चलाएं वह आपके उपर है और 750 आर्स की आपको Windows Server प्रोवाइड करती है यानि कि आप 750 आर्स एक मंथ में यूज कर सकते हैं आपका जो भी आड़ीपी होगा जो भी आप आप आड़ीपी या इंस्टैंस चलात का लेट सब्सक्राइब का कोई इंस्टैंस रणिंग कंडिशन में है तो अगर आप उसे 10 मिनिट के लिए को इंस्टैंट को रणिंग रख रहे हैं तो और 10 मिनिट के बाद उसे टर्मिनेट ए स्टॉप कर देते हैं फिर भी Amazon AWS जो है उसको वन आर काउंट करता है यानि कि आप थोड़ी देर भी अगर उसको स्टाट कर ले तो पूरा का पूरा पूरा आर काउंट होता है इस केस में यानि कि अगर आप 15-20 मिनिट भी यूज कर रहे हैं Amazon AWS का जो इनस्टैंस है तो वह आप पूरी आर यूज कर रहे हैं यहां पे अगर आप पे उपर डिपेंड कर सकते हैं अगर आप 10 Linux server यूज कर रहे हैं तो आप एक Linux server को 75 hours दे सकते हैं एक मंत के अंदर में यह हो गई EC2 के आपकी जो इनस्टैंस की बात है जो आप यूज करते उसकी अब यहां बात करते हैं EBS की Elastic Block Storage की Amazon AWS में आप जब इनस्टैंस क्रेट करते हैं तो आपको जो remote computer मि जानकारी होगी कि RDP क्या होता है मैंने इस पर पूरी डीटेल वीडियो बनाई है अगर आपको नहीं पता तो description में उस वीडियो का लिंक दे दूंगा आप उस वीडियो को देखेगा जिससे आपको पता चल जागा कि RDP एक्चुली होता क्या है और मैं किस बारे में बात कर रहा हूं तो यहां पर जब आप RDP इंस्टेंस क्रियेट करते हैं तो वहां पर जैसे आप दूसरा remote computer मिलता है तो आपको एक storage मिलती है वह storage 30 GB की होती है यानि उसे बोलते है तो उसे भी जादा बढ़ाया जा सकता है लेकिन 30 GB तक Amazon AWS आपको फ्री टायर में लिमिट देती है 30 GB से जादा फाइल अगर आपने रिट्राइव किया और लोगों को Amazon AWS का बिल आता है और लोग समझ नहीं पाते हैं वो परिशान हो जाते हैं और बहुत जादा जो है वो मतलब घबडा जाते हैं कि इतना बिल मुझे कैसे आगे मैंने तो यूज नहीं किया काफी लोग क्या करते है Amazon AWS का इस्तमाल के काली Linux डाउनलोड कर लेते ह हैं डाउनलोड तो बहुत जल्दी हो जाती है बट उसकेस में क्या होता है कि वहां पर आपको दो जीवी तीन जीवी वैसे ही चले जाते हैं तो यहां पर मैं आपको बोलूगा कि आप उस स्टोरेज का हमेसा ध्यान रखिए कि कितना स्टोरेज आपने यूज करा है कितना स उसके बाद आप उसको क्लोज टर्मिनेट कर दें तो इस केस में आपका आर भी है पूरा यूज आएगा और आपको पूरी टाइमिंग आपको मिलेगी यहां पर बात हो गई इलास्टिक ब्लॉक स्टोरेज की और इंस्टैंसे की अब यहां पर कुछ लोगों की मन में आता की के निञे तो वहां पर आपको पूरा पूरा जो हे वहां पर एक डैशबॉड मिलता है जिसमें आपको पूरी बहुत उप्षार अप्सन में left-side में में वहां में जाएंगे तो ओआपको पिल नाम का एक option दिखेगग की वहां पे डैश्बॉड पे आपको लिमिट दिख का जैसे आप Amazon AWS का account बनाए console में login करें तो आप सबसे पहले जाए उस preference option में account setting के अंदर में वहाँ पे आपको एक option मिलेगा tick mark करने का billing alerts तो आप billing alerts को on कर दे और वहाँ पर अपनी email id जो है जिस पर आप alerts चाहते हैं वह insert कर दे उसको आपको जो आपको billing alerts जो होगी वह आपको उस mail id पर आपको मिलती रहेगी कितना limit आपका बाकी है अगर आप free tire से ज्यादा exceed करने लगेंगे तो वहाँ पे आपको जो है alert आजाएगा कि आपका alert जो है वह exceed होने वाला आपका free tire exceed होने वाला है तो आप या तो close कर दे या तो पैसे देने के लिए ready रहें यह काफी लोगों को नहीं है तो यहां पर Amazon AWS जो है इसमें आपको मैं पहली बता रहा हूं clear clear कि free tire जो होती है वो limit के साथ होती है बिलकुल free नहीं होता 750 hours की आपको Windows और Linux server each मतलब Windows server का 7050 hours और 750 hours आपको Linux server का मिलता है और 30GB की है जो elastic block storage आपको provide की जाती है तो यह काफी जादा आप लोगों मैंसे मन में सवाल होगा काफी लोगों के तो इसलिए मुझे यह clear करना था इसलिए मैंने यह video आप लोगों को बनाई समझ नहीं पाते है कि stop क्या होता है टर्मिनेट क्या होता है दोने में थोड़ा से माइने डिफरेंस है जब आप किसी इंस्टैंस को stop करते हैं तो आपकी जो IP address है Elastic IP address जो है वो आपसे ले ली जाती है आपका जो VM virtual machine जो है वो आपसे ले ली जाती है पूरी तरीके से और आपका जो EBS है Elastic Block Storage वो वहीं के वही रह जाए यानि कि उसकी जो files है उसकी जो data है वो नहीं delete होती है वो वहीं का आपका safe रहता है इस case में stop के case में अगर आप Elastic अ वो भी वहां से ले लिया जाएगा उसके data को पूरी delete कर दी जाएगी और पूरी data जो आपको delete हो जाएगी जो भी आपने safe करके रखा होगा तो यहां पर मैं आपसे बोलूँगा कि हमिसा stop करें अगर आप Amazon AWS जो AWS का instance अग प्रेट किया है तो आप stop करें अगर आप data को safe रहन तो आपको जो है फालतू के billing ना आए और आप इस बिल से बचे रहे क्योंकि काफी लोग स्टूडेंट है और वो इतना बिल effort नहीं कर पाएंगे बाइचंस आपको last में एक tip देता हूँ और छोटा सा कि अगर बाइचंस आपको बिल आ जाती है बाइचंस आपको बहुत ज स्टूडेंट हैं आपने कोई कैसा कुछ यूज किया नहीं हैं और आपको आइडिया नहीं था जिसके कहां आपकी जो है इतनी बीलिंग आ गई है और आप बिल पे करने में जो हैं वह अनेबल हैं ड़िया है और आपके वो चीजाफ को समझ जाएंगे और उसके बाद आप इस वीडियो में कुछ ऐसे वीडियो के साथ इस वीडियो के लिए इतना है अगर वीडियो अच्छे लगी तो लाइक को शेयर कर दीजेगा चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करके घंटे को दबा दीजेगा बाए टेक कियर